अगर आप मुवीज के शौकी नहीं है अपने टॉरेंट का नाम सुनाई होगा और अगर आपने कभी उसमें कम से कम साइज में सबसे अच्छी क्वालिटी की मुवीज डाउलोड की हो देन इट इस दू अल्ली वन परसन यिफ्टाक स्वैरी इफ्टाक जो 23 यह का ओकलेंटी है उसने एक पाइरसी प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जो काफी मश्यूर आज पूरे वर्ल्ड में और उसके हजारो क्लोंस आज बन चुके हैं कैसे चलिए कहानी आपको सनाता हूं जिफ्टाक ने 2010 में वाइफ़ए टोरेंट स्टार्ट की जब वो यूनिवर्सिटी ऑफ व प्रोग्रामिंग स्किल्स सीखनी है तो आप डिरेक्ली उसका प्रेक्टिकल इंप्लिमेंटेशन करें राधर देन रीडिंग बुक्स अबाउट इट स्वरी को पता था कि ये इल्डिगल है उसने ऑफ़रिटी से कभी डरने की ज़रूद नहीं समझी और उसे ये फेम अच्छा लगने लगा था इसलो इंटरनेट के कारण उसे आउट अफ कंट्री के सर्वस यूज़ करने पड़ते थे पर मन्त पो अराउंड 200 तो 300 GB अफ डेटा यूज़ करते थे ताकि वह वेबसाइट इंटरनेट पर कॉंस्टेंटली फ्लोट होती रहा है मज़े की बात यह है कि उसके टोटल 8 दोस्ट अक्रोस दे वर्ल्ड जो पूरे फॉर्मेट में वीडियो बनाते थे और उसे साइट पर अप्लोड करते थे पर वो किसी को इन परसन नहीं मिले और 2012 में एक बोट स्वेरी प्रोग्रम बनाया गया जो आटो के नाम से जाना गया जिससे मुवीज आप राइट फॉर्मेट में डाइरेकली डाउलोड होकर अपलोड हो जाती थी मतलब सब प्रोसेस ऑटोमेट हो चुकी थी अब साइट अपने आप ही चल रही थी विदाउट एनी मोनीटरीं थी वाइटीस वेबसाइट पर एट मिलियन विजिट्स पर डे आती थी जब जिफटेक को मुवी स्टूडियो ने कॉंटेक किया धनी स्टॉप डूइंग पाइरसी विकोज उसे पता था कि ये प्रोजेक वो सिर्फ अपनी होबी के लिए गर रहा है जब तक इंटरनेट रहेगा मुवी पाइरसी होती रहेगी जब तक मुवी पाइरसी को रोकने की ट्राइ करे हैं पर जब तक इंटरनेट मुझूद है मुवी पाइरसी होती रहेगी अगर मुवी स्टूडियो को पार्रेसी के अगिंस लड़ना है तेन मुवी चीप और एफटलेस बनाना ज़रूरी है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग उसे देख है लाइक स्पोटीफाई जिसने मुजिक इंड़स्री का पूरा आउटलुक चेंज कर दिया है आद स्वरी ने मुवी स्टूडियो के साथ कोट में सैटल कर लिया है और उसकी लाइफ बहुत ही अच्छी जारही है and he's not worried about future at all If you have found this video helpful please hit the like button and comment down below की आपको अगली कौन सी वीडियो चाहिए Thank you very much for watching I'll meet you next time